तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में तो यहार बात करने वाले हैं यहां पर मी यूए 12 एंड कुछ आपस अपडेट के बारे में अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहार प्लीज कर लीजे हमारा टारगेट है कि हम 100,000 वाइटी अटेक फैमिली इसी साल पूरी कर लें अगर आप सपोर्ट करेंगे तो यहार हो जाएगी वरना नेक्स्ट ये तो दोस्तो यहां पर हमारा एक चैनल है अगर आपने जोइन करना है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसमें हम सभी अप्डेट्स आ मियुआ 12.0.7.0 की स्टेबल रोम की अपडेट जो है वो पुश कर दी गई है इसमें नवेंबर का सेक्योर्टी पैच लेवल है अगर आपके बास रेडमी 9a डिवाइस है तो जाएगे अपडेट कर दीजिए अगर आपको अपडेट नहीं मिली है तो लिंक मैं आपको डि APK जो है मैं अपने Telegram Group में दे दूँगा आप वहां पर जाकर इन्हें डाउन्लूड कर सकते हैं तो वर्जियन 19 सिस्टम लॉंचर जो है काफी दिन पहले लॉंच हुआ था तो अब इसका फाइनल रोल आउट जो है वो स्टार्ट हो चुका है सभी डिवाइस के लिए जो म अब जाकर अपने system update में जाए अगर आप alpha का user नहीं करते हैं तो आपको यह update यहां पर system apps के अंडर देखने को मिलेगी तो home screen में जाने के बाद अगर आपको एक नई update मिली है तो यहां पर system navigation जो है यहां पर आ गए है अगर आपको यह अभी नहीं मिला है तो बहुती और जो home screen है वो यहां पर layout थोड़ी सी change कर दी गई है यहां पर classic यहां पर with app drawer बाकी सब वैसे का वैसा ही है पर यहां पर थोड़ी सी layout change कर दी गई है तो दोस्तो next जो update आई हुई है वो है security app की यह कल update आई है यह एक नई update है जो ATL thanks app का bug चल रहा है शोमी जो है उसे ही fix करन 0 की यहां पर security app की update देखने को मिली है तो आप जल्दी से जाए अपडेट कर लीजिए अगर नहीं मिली है तो APK telegram group में मिल जाएगा तो इसमें जो है वो ATL thanks app का bug पूरी तरह fix कर दिया गया है उसके बाद दोस्तों यहां पर एक theme app की update आई है यहां पर आप देख सकते हैं तो we have fixed some bugs कुछ लोगों को कुछ user का अगर आप कोई theme लगाते थे तो theme जो है automatically जो है वो default पे चला जाता था तो यह एक नई update आई है जिसमें यह कुछ fix किया गया है और यहां पर नए wallpaper, ringtones and all that जो है भी add नया किया गया है जादा कुछ नहीं है पर bugs यहां पर fix कर दिये गए हैं तो दोस्तों यह सारी information थी इन सभी apps and me UI 12 की updates के बारे में तो यह आज के लिए बस इतना ही